तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि event listeners क्या होते हैं javascript के अंदर। पिछली वीडियो में हमने ये देखा कि डॉम इवेंट्स क्या होते हैं, उसके अंदर हमने डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म किए, onclick करके, माउस एंटर करके, की अप की डाउन करके। तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि event listeners कैसे ऐड कर सकते हैं। वो जो हमने डॉम इवेंट्स यूज किए थे ना, वो हम इनलाइन भी टाइप कर सकते थे, ऐसे onclick करके डायरेक्ट हमें इसके आगे जो ऑपरेशन परफॉर्म करना था वो लिख सकते हैं, और javascript के अंदर भी हम उसको परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन जो ये जो ऐड इवेंट लिसनर है ना, वो हमें javascript के फाइल के अंदर ही लिखना होता है। और ऊपर से ये जो बटन हमने सिलेक्ट किया है, यहाँ पे हमने एक बटन क्रिएट किया है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ बटन पे ही ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, हम इसकी जगह कोई भी डिव ले सकते हैं या फिर कोई एलिमेंट हमें चाहिए हो तो वो ले सकते हैं, उसके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं आपको बेसिक सिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे एक बटन लिया है। तो यहाँ पे देखिए, इस बटन को हम सिलेक्ट करके यहाँ पे btn dot add event listener करेंगे और इसके अंदर हमें जो ऑपरेशन करना है वो लिखेंगे। सपोज हमें यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक के बाद कोई ऑपरेशन करना है और उसके आगे हमें लिखना पड़ता है टास्क। सपोज यहाँ पे हम कोई भी फंक्शन लिख सकते हैं, तो फंक्शन लिखने के हमारे पास दो तरीके। फर्स्ट तरीके में क्या होगा, हम यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करेंगे, इसको कुछ नाम दे देंगे और इसके अंदर हमें जो परफॉर्म करना है वो हम कर लेंगे। सपोज मैंने यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग किया अपने हेलो को, और यहाँ पे हम इस फंक्शन को कॉल करेंगे, मतलब कॉल करके यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं कर देंगे। अगर हमने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया तो ये डायरेक्टली प्रिंट हो जाएगा और वापस से हम क्लिक करेंगे तो ये परफॉर्म नहीं होगा। इसलिए हमें यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाने की कोई जरूरत नहीं होती। तो ये पैरेंथेसिस हटा लिया मैंने। अब देखो, जब भी क्लिक करूंगा तब ये प्रिंट होगा। तो ऐसे करता है ये काम। यहाँ पे हम की, की अप भी लिख सकते हैं, जो हमने onclick पे लिखे थे ना वही यहाँ पे लिखना है, बस हमें ऑन नहीं लिखना। देखो यहाँ पे हमने की अप लिखा, अब मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, यहाँ पे देखो कौन सी भी की प्रेस करके छोड़ने के बाद प्रिंट हो रहा है। ओके, अभी ये हो गया एक तरीका फंक्शन लिखने का। अभी सेकंड तरीका देखेंगे, हम यहाँ से फंक्शन को हटा लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं अपने फंक्शन को। अभी यहाँ पे हमें नेम देने की जरूरत नहीं है फंक्शन की, क्योंकि ये डायरेक्टली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करेंगे हम अपने हेलो को। अभी यहाँ पे जाएंगे हम, देखो प्रिंट होने लगा। तो ऐसे हम ऐड कर सकते हैं अपने इवेंट लिसनर को। अभी कौन-कौन से इवेंट लिसनर होते हैं ये आप एमडीएन की वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो। एमडीएन की एक वेबसाइट है, उस पे जाके आप चेक कर सकते हो कि कौन-कौन से इवेंट लिसनर्स अवेलेबल है अपने javascript में। तो यही था इस वीडियो में।